राम राम जी सनातों धरम की जाएं और सभी को शुब कामनाएं रक्षा बंदन के तिहार की हिंदूओं का सबसे बड़ा तिहार है अब थोड़ी सी दुविधा बनी वी है कि शुब मुहूरत क्या रहेगा राखी किस समय बांदे तो मैं आया हूँ इस समय पदमशरी जो हमारे भारत के प्रसिद शास्त्री जी है विश्व मूर्ती शास्त्री जी उनसे ये जानकारी लेने और वो आपको बताएंगे शुब म बार मुहूरत क्या रहेगा किस समय राखी बदवा सकते हैं जो रख्या बंधन का मुहूरत है वो तीस अगस्त को रात को नौव बैकर दो मिनट से लेकर की है क्योंकि दिन में भद्रा हैं भद्रा में रख्या बंधन नहीं किया जाता और शास्त्र का वच्ण जी है कि यद पर दूसरे दिन छे खड़ीन नहीं है और डो घड़ीया और 40 पल है तो इसलिए यह दूसरे दिन का जो भू global बहुत आवश्यवता है जích डिको आजमी क। कि किसी कारणवश कि सी परिस्तिटी वसों तो साथ वह तक अपना रख्याबंधन कर सकते हैं लेकिन विशेश जो शास्त्र का निजम, शास्त्र का जो मंथन है हमारे जो पंचांग कार हैं उन पंचांग कारोंने जहां पर दिया हुआ है वो यह है कि रात को नौ बज कर दो मिनिट के बाद हम रख्याबंधन करें और उसी इतम हमार भलाई है उसी में अच्छा है और यदि अत्या वश्रक्ता में कोई आदमें किसी के पास नहीं जा सका कोई भाई के पास नहीं जा सका कोई दुरूह रास्तों में कोई आदम यतिना दूर नहीं जा सका तो दूसरे दिन साथ से पहले पहले वह रख्याबंधन कर लें और यही हम सब के लिए उपडूत रहेगा इसलिए बेहने जो हैं यह अच्छा यह होगा कि यदि यदि कोई उसमें इस प्रकार का ऐसा हो कि हम बिना खाए हुए जहां पर रख्या बंधन करती थे तो हम कैसे करेंगे आप फलाहार कर सकते हैं फलाहार भी ब्रत में ही मना जाता है और दिन में और रात को रख्या बंधन किया भाई को भाई की दिरगायु की कामना की मारकंडे जी से प्रार्थना की सब्त रिश्णियों से प्रार्थना की और यह करके रख्या सूत्र जो है वो भाई के कलाई में बांद लें और उस समझ यह मंत्र बोल सकें तो यह नवद्ध थे बंधे गए थे हैं क्योंकि वो भगवान को बापस बहाँ पर जाना पड़ा था उसी प्रकार से यह रख्या सोत्र मैं आपको बांजता हूं बांजती हूं जहां भाई के कलाई में और यहां पर अब स्थेर रहना और इसकी रख्या करना यह बात बहुत विवस्थित तरी बंधन जैसे कि मैंने पीछे बतलाया लेकिन वो सारे के सारे बंधन जो थे वो प्रारम हुए रख्या बंधन हुए लेकिन यह तेवहार यह बहुत एक साकार तेवहार और पूरे भारतवर्श में और हर वर्ग के लिए हर जाती के लिए यह तेवहार है कोई भी भाई अप और उसकी उन्नती के लिए अपने कामनाई करती हैं और भगवान से प्रार्थ सांकर करके रख्या सुतर बांती हैं इस रख्या सुतर से सभी भाई जो है वो उप्रित हो और उनकी रख्या हो और वो एक थोड़ी सी बात मैं यह जरूर करना चाहूंगा कि बहने जो है अपने भाई को थोड़ा सा यह जुरूर कहें कि यदि किसी भाई में किसी भाई में यदि कोई किसी प्रकार की कोई आदित हो नशे की तो मेरे मेरा मैं यह आपसे बजल लेती हूं कि भाई इस आदित को छोड़ दो जितने भी जितने सारी बातें किया रही हैं जितने बड़े-ब बखुत बड़े बड़े जुरूस भी निकाले जा रहे हैं पंक्षिन भी होते रहे हैं और नशा को दूर करने के लिए लेकिन बहन जदी भाई को कहेगी तो भाई जुरूर मनेगा और इससे हमारा समाज जो है वो दिन पर दिन और आगे पढ़ेगा बहन कहीं कि अच्छा भ भी इस बात को आए कहुँगा कि जो भी बहने जनको लगता है कि अगर उनके भाई में एक नशे की बुरी आदत लग चुकी है तो वो रक्षा बंदन के दिन उनसे यही प्रन ले लें कि आप ये नशा छोड़ दोगे तो हम अपनी सुसाइटी से ऐसे नशे को दूर कर सकत हैं तो बड़े अच्छी जानकारी तो शास्तरी जी ने दी है तीस अगस्त को रात नो बज़ के दो बज़े के बाद आप रक्षा बंदन कर सकते हैं राखी बंदवा सकते हैं और अगर कोई कारणवश नहीं कर पाए तो वो अगले दिन यानिकी 31 अगस्त को सुभा साथ ब मूरत है धन्यवाद राम राम सनात्म धरम कीज़ें